आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, प्रश्न है मादा जनन अंगों के कार्य क्या है? तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं। ठीक है, तो जो मादा जनन होती है, क्या होता है? मादा में जो जनन तंत्र होता है उसमें निम्नलिखित अंग होते हैं। क्या तो क्या होते हैं? उसमें होता है अंडाशय, ठीक है, अंडाशय होता है, और क्या होती है? अंडवाहिनी होती है, अंडवाहिनी, और क्या होता है? गर्भाशय, ठीक है, और क्या होता है? गर्भाशय पाया जाता है। यह सब क्या होती है? जो आ, मादा होती है उसके क्या होते हैं? जनन अंग होते हैं। ठीक है, तो क्या होता है, सबसे पहले हम देखते हैं जो अंडाशय। ठीक है, तो जो अंडाशय होती है इनकी जो संख्या रहती है वह दो होती है तथा प्राथमिक लैंगिक अंग होते हैं। यह क्या होते हैं? यह प्राथमिक लैंगिक अंग होते हैं। ठीक है, यह जो ग्राफियन फॉलिकल में जो अंडडिंब उत्पन्न करती है, जो ग्राफियल फॉलिकल रहती है उसमें क्या करती है? अंडडिंब उत्पन्न करती है तथा इसका जो आकार होता है वह three centimetre into one point five C M into one C M आकार की होती है। ठीक है, ये क्या होती है? यह उदर गुहा में वृक्क के पास, वृक्क के पास स्थित होती है। ठीक है, ये एक झिल्ली द्वारा जो शरीर की भित्ति के साथ लटकी हुई रहती है। ठीक है, यह एक झिल्ली के द्वारा शरीर की जो भित्ति रहती है उसके साथ क्या करती है? लटकी हुई रहती है। अब हम बात करते हैं अंडवाहिनी की। ठीक है, यह क्या करती है? अंड का निर्माण करती है। ठीक है, जो अंडाशय रहता है वह। अब हम बात करते हैं अंडवाहिनी की। तो जो अंडवाहिनी रहती है इसमें क्या होता है कि प्रत्येक अंडवाहिनी अंडाशय से अंड ग्रहण करती है। क्या करती है? जो अंडाशय रहता है उससे क्या करती है? अंड को ग्रहण करती है तथा उसे गर्भाशय में स्थानांतरित करती है। कहाँ स्थानांतरित करती है? यह जो गर्भाशय रहता है उसमें क्या कर देती है? उसको स्थानांतरित कर देती है। कौन करती है? जो अंडवाहिनी रहती है वह, ताकि क्या हो सके वहाँ वहाँ पर रोपण हो सके। ठीक है, और क्या करती है? जो अंड का निषेचन होता है, जो अंड का निषेचन होता है वह भी अंडवाहिनी में होता है। ठीक है, जो अंड का निषेचन होता है वह भी कहाँ होता है? अंड वाहिनी में होता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं गर्भाशय की। तो जो गर्भाशय होती है वह एक बड़ा लचीला थैला होता है। क्या होता है? बड़ा लचीला थैला होता है। ठीक है, जिसे गर्भाशय कहा जाता है। इसमें दो डिंब वाहिनी नलिकाएं खुलती है, जो दो अंडवाहिनी नलिका रहती है वह खुलती है। ठीक है, इसका जो नीचे का जो पतला भाग होता है उसे क्या कहते हैं? ग्रीवा कहा जाता है। जो नीचे का भाग होता है यह ग्रीवा कहा जाता है, जो कहाँ खुलता है? जो योनि में खुलता है। कहाँ खुलता है? योनि से खुलता है। ठीक है, तो क्या होता है कि माँ के शरीर में जो गर्भस्थ भ्रूण रहती है उसमें एक रस्सी की जैसी संरचना के साथ कौन जुड़ा रहता है? अपरा जुड़ा रहता है, ठीक है। अपरा जो गर्भाशय की भित्ति में विकसित होता है और क्या करता है कि अपरा भ्रूण और प्रवर्ध का बनता है, ठीक है, जो माँ के शरीर और गुहाओं के जो प्रवर्ध रहते हैं वहां पर क्या कर देता है, ऑक्सीजन आदि का अवशोषण करता है और उसी क्षेत्र में विकसित होता है, ठीक है। तो यह थे जो मादा के जनन अंग थे उसके कार्य। धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।